हेलो फ्रेंड्स, आज हम एम ए तीन सौ नौ के milling machine and milling work के आर्टिकल इंडेक्सिंग और डिवाइडिंग हेड इसके बारे में पढ़ेंगे। तो इंडेक्सिंग और डिवाइडिंग हेड क्या होता है? इंडेक्सिंग या डिवाइडिंग हेड है, ये कटर के सापेक्ष कार्यखंड है, उस कार्यखंड की एंगुलर पोजीशन को चेंज करता है। Help in changing the angular position of the component in relation to the cutter. तो कटर के सापेक्ष कार्यखंड है, उस कार्यखंड की एंगुलर पोजीशन को, ठीक है, डिग्री में डिग्री में एंगुलर पोजीशन है, उसको चेंज करने के काम में आता है। इंडेक्सिंग या डिवाइडिंग हेड है, इनका यूज करके हम कोई भी कार्यखंड है, उस कार्यखंड की परिधि को किसी भी इक्वल नंबर ऑफ पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। With the use it is possible to divide the periphery of the workpiece into any number of equal parts. यानी कार्यखंड की परिधि है, उस परिधि को हम किन्हीं भी इक्वल नंबर्स ऑफ पार्ट्स में, समान भागों में, किसी भी, किन्हीं भी समान भागों में डिवाइड कर सकते हैं। तो इसके लिए हम इंडेक्सिंग या डिवाइडिंग हेड वो काम में लेते हैं। ये मुख्यतः निम्न तीन प्रकार के होते हैं। पहला है प्लेन डिवाइडिंग हेड, दूसरा है यूनिवर्सल डिवाइडिंग हेड और तीसरा है ऑप्टिकल डिवाइडिंग हेड। इन तीनों में जो ये लास्ट वाला है ऑप्टिकल डिवाइडिंग हेड, ये सबसे परिशुद्ध अटैचमेंट है कार्यखंड की परिधि को समान भागों में बांटने के लिए, और इसको बहुत अधिक परिशुद्ध इंडेक्सिंग जहाँ करनी हो वहाँ पे, और अन्य प्रकार के जो इंडेक्सिंग हेड है उनकी एक्यूरेसी है उनको चेक करने के लिए इसको काम में लिया जाता है। तो फिलहाल ये अभी आ, हमारे कार्य क्षेत्र का नहीं है, इसलिए हम प्लेन डिवाइडिंग हेड और यूनिवर्सल डिवाइडिंग हेड इनके बारे में पढ़ेंगे। तो पहले हम पढ़ते हैं प्लेन डिवाइडिंग हेड कि प्लेन डिवाइडिंग हेड क्या होता है। प्लेन डिवाइडिंग हेड होता है, ये मुख्यतः दो प्रकार का होता है। प्लेन डिवाइडिंग हेड मुख्यतः दो प्रकार का होता है। जो पहले प्रकार का होता है, उस पहले प्रकार में इंडेक्सिंग प्लेट है वो डायरेक्टली स्पिंडल होती है, उससे माउंटेड होती है और उसमें किसी भी प्रकार का वर्म या वर्म व्हील का उपयोग नहीं किया जाता। ये जितने भी इंडेक्सिंग हेड है आपके, उनमें सबसे सिंपल डिवाइडिंग हेड है और इसको हम डायरेक्ट इंडेक्सिंग के लिए काम में लेते हैं। इसमें इंडेक्स प्लेट होती है, उस इंडेक्स प्लेट में 12 या 24 इक्वी स्पेस्ड स्लॉट है, वो उसकी परिधि पे कटे हुए रहते हैं। It is the simplest of all the dividing head and is used in direct indexing. Direct indexing indexing का मेथड है। तो जब हम इंडेक्सिंग के मेथड पढ़ेंगे तो उसमें पढ़ेंगे कि इंडेक्सिंग के मेथड कौन कौन से होते हैं। तो डायरेक्ट इंडेक्सिंग भी एक इंडेक्सिंग का मेथड है। तो प्लेन या डिवाइडिंग हेड है, ये डायरेक्ट इंडेक्सिंग में काम में लिया जाता है। तो इसमें जो इंडेक्स प्लेट यूज की जा रही है उसमें 12 या 24 इक्वी स्पेस्ड स्लॉट है, वो उसकी परिधि पे कटे हुए रहते हैं। अब इसका चित्र देखते हैं। ये प्लेन डिवाइडिंग हेड का चित्र है। ये देखिए, इसमें ये इसकी बॉडी है, बॉडी है, इस बॉडी के फ्रंट में ये आपकी स्पिंडल लगी हुई है। स्पिंडल के ऊपर कैरियर और सेंटर लगा हुआ रहता है। ये इंडेक्सिंग प्लेट है। ये इंडेक्सिंग प्लेट डायरेक्टली इस स्पिंडल पे माउंटेड है। ये इंडेक्सिंग प्लेट डायरेक्टली इस स्पिंडल के ऊपर माउंटेड है और इस प्लेट की परिधि पे, इस परिधि की प्लेट है इंडेक्सिंग प्लेट, इस इंडेक्सिंग प्लेट की परिधि पे खांचे कटे हुए हैं। ये खांचे या तो 12 हैं या 24 है, ठीक है। ये प्लेट है, इस प्लेट के पीछे एक लग लगा होता है, उस लग को इन स्लॉट में फंसा के स्पिंडल को किसी भी पोजीशन में लॉक किया जा सकता है। अब कार्यखंड है, उस कार्यखंड को पकड़ने के लिए एक सेंटर तो ये इस इंडेक्सिंग हेड का हो गया और दूसरा सेंटर है उसके लिए हम टेल स्टॉक यूज़ करते हैं। तो ये टेल स्टॉक है, तो पहले हम ये पढ़ लेते हैं, इसके बाद में टेल स्टॉक के बारे में पढ़ेंगे। अब ये आपकी स्पिंडल है, इस स्पिंडल को लॉक करने के लिए इसके पीछे लग लगा हुआ है और लग में एक हैंड लीवर की सहायता से उसको ऑपरेट किया जाता है। तो हैंड लीवर को जब उस पर स्प्रिंग लगी हुई होती है तो जब हम इसको जो हैंड लीवर को छोड़ देते हैं तो स्प्रिंग के प्रेशर के कारण वो लग इस स्लॉट में एंगेज हो जाता है और जब हम उस लग को खींचते हैं तो ये इस प्लेट को फ्री कर देता है।
अब जैसे कि मैंने आपको बताया, इसके ऊपर प्लेट है, इंडेक्सिंग प्लेट, इसके ऊपर या तो बारह स्लॉट कटे हुए होते हैं या चौबीस स्लॉट कटे होते हैं। तो अगर बारह स्लॉट कटे होंगे तो कार्यखंड है, उस कार्यखंड की परिधि को हम सीमित नंबर है उसी में डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, ये बारह स्लॉट कटे हुए हैं तो बारह में आपके दो, तीन, चार, छः और बारह से डिविजिबल है, बारह से इन इन संख्या से भाग दिया जा सकता है। तो अगर हमें ये इंडेक्स प्लेट इस प्रकार की होती है जिसमें केवल परिधि के ऊपर खांचे बने हुए हैं, ये स्लॉट है वो नहीं बने बने हुए होते हैं, छिद्र नहीं बने होते हैं, केवल परिधि पे स्लॉट बने होते हैं। तो अगर हमने बारह स्लॉट वाली इंडेक्स प्लेट काम में ली है तो कार्यखंड की परिधि है उसको हम दो, तीन, चार, छः या बारह बारह समान भागों में विभाजित कर सकते हैं। अगर हमने चौबीस खांचों वाली प्लेट काम में ली है तो फिर इसको हमें दो, तीन, चार, छः, आठ, बारह या चौबीस समान भागों में विभाजित कर सकते हैं, क्योंकि बारह में बारह है वो केवल इन्हीं से डिविजिबल है और चौबीस है वो केवल इन्हीं संख्याओं से डिविजिबल है। तो इसमें हमारे लिमिटेशन है कि हम कार्यखंड है उस कार्यखंड की परिधि को बारह की अगर प्लेट काम में लेते हैं तो इन भागों में डिवाइड कर सकते हैं और चौबीस की प्लेट काम में लेते हैं तो केवल इन समान भागों में डिवाइड कर सकते हैं। तो अब कार्यखंड है, उस कार्यखंड को पकड़ने के लिए हम एक तो आपका इसका सेंटर हो गया इंडेक्सिंग हेड का, और दूसरा सेंटर हो गया टेल स्टॉक का। तो टेल स्टॉक के बारे में भी पढ़ेंगे हम। ये जो टेल स्टॉक होता है ये जिस प्रकार से लेथ मशीन पे टेल स्टॉक काम में लिया जाता है उसी प्रकार का होता है। ये इसकी बॉडी एक मजबूत बॉडी होती है, इस मजबूत बॉडी के आधार में दो स्लॉट कटे होते हैं, एक स्लॉट इधर होता है, दूसरा स्लॉट इधर होता है। तो इन स्लॉट की सहायता से हम इसको मशीन की टेबल पे, मिलिंग मशीन है उस मिलिंग मशीन की टेबल पे नट बोल्ट क्लैंप आदि लगा के कस सकते हैं। इसके ऊपर एक सेंटर लगा होता है, इस सेंटर को इसे स्क्रू की सहायता से हम आगे और पीछे कर सकते हैं। तो कार्यखंड है, उस कार्यखंड की पोजीशन के अनुसार इस सेंटर को हम इस स्क्रू की सहायता से आगे और पीछे कर सकते हैं। तो टेल स्टॉक है, इस टेल स्टॉक को मिलिंग मशीन की टेबल पे नट बोल्ट और क्लैंप लगा के इस आधार के साथ कर सकते हैं और सेंटर को आगे और पीछे चला सकते हैं। तो ये टेल स्टॉक है जो कि इस प्लेन इंडेक्सिंग हेड के साथ में यूज किया जाएगा ताकि कार्यखंड है उस कार्यखंड को एक सेंटर तो आपका ये हो गया, दूसरा सेंटर ये हो गया, इन दोनों सेंटर के बीच में पकड़ा जा सके ताकि उसको हम आसानी से घुमा सकें। तो ये आपका हो गया प्लेन इंडेक्सिंग हेड जिसमें इंडेक्स प्लेट है वो डायरेक्टली स्पिंडल पे माउंटेड है, इसमें किसी भी प्रकार का वर्म या वर्म व्हील का उपयोग नहीं किया गया है। अब आपका दूसरा इंडेक्सिंग हेड, ये भी आपका प्लेन डिवाइडिंग हेड ही है, इसको हम सिंपल इंडेक्सिंग में काम में लेंगे। Another useful form of the plane dividing head is that used in simple indexing. तो ये तो हम डायरेक्ट इंडेक्सिंग में काम में लेते हैं, इसको हम काम में लेंगे सिंपल इंडेक्सिंग में। इसमें भी आपके ये कास्ट आयरन की मजबूत बॉडी है। It consist of, consist of a cast body carrying the spindle, जिसमें कि ये स्पिंडल लगी हुई है। ये स्पिंडल है, इस स्पिंडल के फ्रंट में आपका कैरियर लगा हुआ है और सेंटर लगा हुआ है। स्पिंडल के फ्रंट में कैरियर और सेंटर लगा हुआ है। ये स्पिंडल है, इस स्पिंडल के बैक में एक इंडेक्स प्लेट लगी हुई होती है। ये इंडेक्स प्लेट होती है, ये आपके जो प्लेन इंडेक्सिंग हेड काम में लिया था उससे डिफरेंट होती है। प्लेन इंडेक्सिंग हेड होता है, उस प्लेन, प्लेन इंडेक्सिंग हेड है, इसमें केवल परिधि होती है, उस परिधि पे खांचे बने होते हैं। जबकि ये जो इंडेक्सिंग हेड है जिसमें कि इंडेक्सिंग प्लेट यूज की जा रही है, इसमें परिधि पे तो खांचे बने हुए हैं, साथ ही साथ इसका फेस है, उस फेस पे डिफरेंट होल सर्कल भी बने हुए हैं। ये देखिए, इसमें पेरीफेरी है, इस पेरीफेरी पे तो खांचे बने हुए हैं और ये आपके फेस है, इस फेस पे डिफरेंट होल सर्कल है, ये बने हुए हैं। ये पहला होल सर्कल, ये दूसरा होल सर्कल और ये तीसरा होल सर्कल। अब ये आपकी प्लेट है, इस प्लेट को मूवमेंट है वो एक वर्म के द्वारा दिया जाता है, ये वर्म के द्वारा दिया जाता है और वर्म है, ये वर्म इस हैंडल के द्वारा चलाया जाता है। ठीक है, तो प्लेट है, इस प्लेट को चलाने के लिए इस प्लेट को वर्म के द्वारा चलाया जाता है। तो वर्म है, ये वर्म इसे हैंडल के द्वारा चलाया जाता है। अब इसके अलावा इसमें एक क्रैंक होती है जिसमें कि क्रैंक पिन लगी हुई रहती है। ये क्रैंक एक बोल्ट पे माउंटेड होती है, ये क्रैंक एक बोल्ट पे माउंटेड होती है। तो इस क्रैंक को इस बोल्ट के सापेक्ष हम फ्रीली घुमा सकते हैं, फ्रीली घुमा सकते हैं ताकि इस क्रैंक पिन की पोजीशन को हम इच्छित होल सर्कल में एडजस्ट कर सकें। ये आपकी क्रैंक पिन है, तो क्रैंक पिन को कभी हमें यहाँ फिट करना पड़ेगा, कभी यहाँ करना पड़ेगा, कभी यहाँ करना पड़ेगा, कभी यहाँ करना पड़ेगा। तो हम जहाँ चाहें वहाँ पे इस क्रैंक पिन को एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए ये आपकी क्रैंक पिन है, क्रैंक है, ये क्रैंक किस पे माउंटेड है, एक बोल्ट पे माउंटेड है। ठीक है, यहाँ बोल्ट पे माउंटेड है और इस बोल्ट के सापेक्ष इसको हम फ्रीली घुमा सकते हैं ताकि इस क्रैंक पिन को हम किसी भी इच्छित होल सर्कल में घुमा सकते हैं। इसके लिए ये क्रैंक पिन है, वो क्रैंक पिन एक स्प्रिंग लोडेड प्लंजर में लगी हुई रहती है। तो जब हम इसको दबाएंगे तो प्लंजर आपका होल से बाहर आ जाएगा और जब हम इस पिन को छोड़ देंगे तो वो इसमें फिट हो जाएगा। ये आपके इस प्रकार से होती है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जो प्लेन इंडेक्सिंग हेड है, इसमें केवल परिधि पे स्लॉट बने हुए रहते हैं, जिसके कारण बारह खांचे जिस प्लेट पे बने हुए हैं, उसमें केवल यही डिवीज़न प्राप्त किए जा सकते हैं और चौबीस खांचे जिसमें बने हैं उस पर यही डिवीज़न प्राप्त किए जा सकते हैं। इसके अलावा और कोई डिवीज़न प्राप्त करना हो, जैसे कार्यखंड है, उस कार्यखंड की परिधि को हमें तेरह समान भागों में बांटना है तो हम न तो इसके द्वारा बांट सकते हैं और न इसके द्वारा। तो फिर इसके लिए हमें ये इंडेक्स प्लेट है, वो काम में लेनी पड़ेगी। तो इसमें इंडेक्स प्लेट होती है, उसमें जनरली तीन होल सर्कल होते हैं। पहला होल सर्कल होता है, ये पहला वाला, इसमें यूजुअली सोलह बयालीस या साठ, ठीक है, ये आपका पहला होल सर्कल है, इसमें सोलह, दूसरे होल सर्कल में बयालीस और तीसरे में साठ। ये तो एक प्लेट हो गई, ये एक डिफरेंट प्लेट और होती है जिसमें चौबीस, तीस और छत्तीस होल हैं, वो लगे हुए रहते हैं। इसके अलावा मार्केट में और भी डिफरेंट होल सर्कल की प्लेट्स होती है जिसको हम हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार खरीद सकते हैं। तो ये आपके पहली, पहले प्रकार की प्लेट जिसमें परिधि के ऊपर तो खांचे बने हुए हैं, साथ ही साथ डिफरेंट होल सर्कल भी बने हुए हैं। पहला होल सर्कल है, इसमें सोलह छिद्र बने हुए हैं, दूसरा होल सर्कल है इसमें बयालीस बने हुए हैं, और तीसरा होल सर्कल है इसमें साठ बने हुए हैं। एक प्लेट हो गई। दूसरी प्लेट और होती है जिसमें पहले होल सर्कल में चौबीस होल, दूसरे होल सर्कल में तीस होल और तीसरे होल सर्कल में छत्तीस होल ये बने होते हैं। तो ये जनरली मशीन के साथ ही सप्लाई की जाती है। इसके अलावा मार्केट में अन्य डिफरेंट होल सर्कल की प्लेट्स भी उपलब्ध होती है, जिन्हें हम हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार बाज़ार से परचेज करके इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आपका कार्यखंड है, उस कार्यखंड को हम ठीक उसी प्रकार से पकड़ते हैं जिस प्रकार से हमने इस प्लेन डिवाइडिंग हेड में पकड़ा था। प्लेन डिवाइडिंग हेड में पकड़ने के लिए एक सेंटर तो आपका ये इसमें है, दूसरा सेंटर इस टेलीस्टॉक में है। इसी प्रकार इसमें पहला सेंटर आपका ये यहाँ लगा हुआ है, दूसरा सेंटर फिर वही आपका टेलीस्टॉक है इसमें लगा हुआ है। तो कार्यखंड है, उस कार्यखंड को हम इन दोनों सेंटर के बीच में पकड़ लेंगे। जैसे ही हम पिन को निकाल के इस क्रैंक को घुमाएंगे तो क्रैंक, क्रैंक को घुमाने से इस हैंडल की सहायता से। जब हम वर्म को घुमाएँगे तो आपकी इंडेक्स प्लेट है, ये इससे एंगेज है, इसके खांचे इससे एंगेज है तो इंडेक्स प्लेट घूमेगी और इंडेक्स प्लेट घूमेगी तो ये स्पिंडल को घुमाएगी और स्पिंडल है वो कार्यखंड को घुमाएगा। तो इस प्रकार कार्यखंड है, उस कार्यखंड को हम एंगुलर मूवमेंट दे सकते हैं और एंगुलर मूवमेंट देके कार्यखंड की परिधि को इच्छित समान भागों में डिवाइड कर सकते हैं। धन्यवाद।